ओम शांति। हम सभी के पास तो शिव बाबा हमारी अज्ञान रात्रि को समाप्त करने के लिए उपस्थित हो गए हैं और वे ज्ञान सागर जो सृष्टि के बीज हैं, उन्होंने अपना सत्य ज्ञान देकर हमारे चित्त के समस्त अंधकार को दूर कर दिया है। हम सब प्रकाश में आ गए हैं। राह स्पष्ट हो गई, मंजिल साफ दिखने लगी है। राह के कांटे भी उसने खुद चुन चुन के समाप्त कर दिए, जला डाले। हम सभी बहुत भाग्यवान हैं जिनका इस अंतिम जन्म में प्रभु मिलन हुआ। पाँच हजार साल की यात्रा जब हमारी पूर्ण होने को आई तो स्वयं भगवान हमें लेने के लिए आ गए हैं। बच्चे, तुम अपने घर को भूल गए हो, अब मैं आ गया हूँ तुम्हें घर ले चलने के लिए। तुम शांति धाम में थे, तुम्हें मैंने स्वर्ग में भेजा था। हमें सब स्मृतियाँ दिलाने लगे हैं। हम दिनों दिन स्मृति स्वरूप होते चलें। जितने जितने स्मृति स्वरूप रहेंगे, मोह ममत्व नष्ट होंगे। स्मृति से स्थिति श्रेष्ठ बनती जाएगी। जैसे अगर हम इस स्मृति में रहते हैं कि मैं एक महान आत्मा हूँ, तो हम हमारे अंदर महानताएं आती जाएंगी। अगर हम इस स्मृति में रहते हैं मैं बहुत बहुत भाग्यवान हूँ क्योंकि स्वयं भगवान मिल गए, तो हमारा भाग्य दिनों दिन बढ़ता जाएगा, भाग्य का सितारा चमकता जाएगा। तो सचमुच हम जैसा भाग्यवान कौन होगा। अगर हमें स्मृति रहे मैं बहुत शक्तिशाली हूँ, मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, तो शक्तियों में वृद्धि होगी। अगर हमें ये स्मृति रहे कि मैं विजयी रतन हूँ, तो माया पर विजय होने लगेगी। यदि हमें ये स्मृति रहे कि मैं विघ्न विनाशक हूँ, तो जीवन के विघ्न नष्ट होने लगेंगे। आप रियलाइज कर लें कौन सी कमी, कौन सा संस्कार, कौन सी आदत जीवन के मार्ग में बाधक है जो दूसरों को भी कष्ट देती है और हमारा भी मार्ग रोकती है। आज उसे स्वाहा कर दें और सारा दिन बहुत अच्छा अभ्यास करेंगे। एक ही अभ्यास ले लें, मैं आत्मा स्वराज्य अधिकारी हूँ, मस्तक सिंहासन पर विराजमान हूँ, राजा हूँ, तो बहुत शक्तिशाली भी हूँ।
इसका अभ्यास करेंगे, ये संकल्प भी करेंगे, अपने स्वरूप को देखेंगे भी, विजुअलाइज भी करेंगे, तो इससे हमारा चित्त भी शांत होगा और साथ-साथ अपने को ये संकल्प बार-बार देते चलेंगे। मैं मालिक हूँ मन और बुद्धि का, दोनों से बात करेंगे। हे मेरे मन तू अब शांत हो जा, हे मेरी बुद्धि तू स्थिर हो जा, गंदगी को बाहर फेंक दे, स्वच्छ हो जा। तो आज फील करेंगे प्रभु मिलन को, बाबा हमारे पास आ रहे हैं। एक बार शिव बाबा को बुलाएंगे और फील करेंगे वो सिर के ऊपर छत्र छाया बन गया है। फिर कभी सामने आ गए हैं ज्ञान सूर्य। दूसरी बार बाप दादा को बुलाएंगे, दृष्टि लेंगे और उनके आशीर्वाद का हाथ मेरे सिर पर है, ये अनुभूति करेंगे। तो सारा दिन अगर आप 20 बार ये अभ्यास कर लेते हैं, अर्थात हर घंटे में 2 बार, तो शाम तक बड़ी आनंदकारी स्थिति होगी, चित्त शांत होगा। ओम शांति।